नमस्कार दोस्तों, स्वागत है shomus biology का और एक हेल्थ कंसर्न वीडियो में। इस वीडियो में हम बात करने वाले fatty liver test कंपोनेंट के बारे में। मतलब अगर किसी को fatty liver है या फिर ऐसा आ, सोच सोचा जा रहा है कि किसी को fatty liver होने के चांसेस है, सिम्टम देख के लग रहा है कि fatty liver है, तो डॉक्टर ने आपको fatty liver के लिए कुछ कुछ टेस्ट करने को बोलेंगे। और कौन कौन सी टेस्ट होता है fatty liver को टेस्ट करने के लिए, जज करने के लिए, आज इस वीडियो में इसी के बारे में बात करेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा होगा क्योंकि बहुत सारे पैरामीटर्स चेक करना पड़ता है फॉर fatty liver. तो इसके लिए कौन कौन से टेस्ट चाहिए? फर्स्ट जो टेस्ट है वो लिवर एंजाइम्स। लिवर में रहने वाले कुछ एंजाइम लिवर तैयार करता है, ऐसा कुछ एंजाइम को हम टेस्ट करते हैं। तो वहाँ पे क्यों ये परफॉर्म किया जाता है, बेसिकली एक चीज़ जानो आप कि लीवर का जो फंक्शन, लीवर ठीक से काम कर रहा है या नहीं, ये जानने के लिए हमें जानना पड़ता है लीवर एंजाइम्स के बारे में। जैसे कि A L T, A S T बोल के अलग अलग एंजाइम्स आता है, जी जी टी बोल के एक एंजाइम आता है। तो लीवर ये सारे एंजाइम्स नॉर्मल हेल्दी लीवर तैयार करता है, प्रोड्यूस करता है। जब भी लीवर अनहेल्दी हो जाए और ठीक से काम नहीं करे तो ये सारे एंजाइम्स की मात्रा जो है शरीर में घट जाएगा या फिर बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, और ये चेंज होने के कारण ही हमें पता चल जाएगा कि लीवर फंक्शन कर रहा है या नहीं। अब नॉर्मल रेंज की बात कर लेते हैं। यहाँ पर अलग अलग पैरामीटर्स है, जैसे कि A L T, A L T एक एंजाइम है जो पुरुषों में ten to forty unit per litre में पाए जाते हैं और महिलाओं में seven to thirty five unit per litre में पाए जाते हैं। वैसे ही ए एस टी और एक एंजाइम है जो मेल में ten to thirty five units per litre और वुमेन में nine to thirty two units per litre पाए जाते हैं। तो ये दो ए एल टी और A S T enzymes liver enzymes में प्राइमरी नाम आता है इनका। एबनॉर्मल रिपोर्ट क्या सजेस्ट करता है, देखो ये ए एल टी और ए एस टी का लेवल बढ़ा और ज़्यादा बढ़ रहा है, इसका मतलब क्या होता है, ये इंडिकेट करता है लीवर इन्फ्लेमेशन। लीवर जब इन्फ्लेम्ड हो जाए, लीवर जब किसी भी तरीके का स्ट्रेस में हो, तो ए एल टी और ए एस टी, जिसको हम S G P T, S G O T के नाम से भी जानते हैं, उसकी मात्रा जो है बढ़ जाता है। तो जब भी ए एल टी और ए एस टी की मात्रा बढ़ जाएगा तो ऑटोमेटिकली हमें ये तय करना चाहिए कि हमारे लीवर कुछ ना कुछ स्ट्रेस कंडीशन में है और लीवर में कुछ ना कुछ सूजन है। तो सूजन है या स्ट्रेस कंडीशन में तो ऑब्वियसली हो सकता है कि fatty liver चल रहा है। अब बात करते हैं दूसरी पैरामीटर की, और ये है गामा ग्लूटामिल ट्रांसफरेज और जीजीटी। जीजीटी रिपोर्ट। अगर आप जीजीटी के बारे में डिटेल्स में जानना चाहते हैं, मेरा अलग वीडियो है इस चैनल पे, आप देख सकते हो। जीजीटी टेस्ट क्यों परफॉर्म किया जाता है, बेसिकली ये भी लीवर फंक्शन को एसेस करने के लिए और लीवर ठीक ठाक से काम कर रहा है या नहीं वो देखने के लिए, और ये भी देखने के लिए कि पर्टिकुलरली इंसान अल्कोहल कंजम्पशन ज़्यादा करके लीवर को डैमेज कर रहा है या नहीं। जीजीटी वैल्यू अगर बहुत ज़्यादा मात्रा में पाया जाता है तो ऑटोमेटिकली ये इंडिकेट हो जाएगा कि इंसान में अल्कोहल कंजम्पशन बहुत ज़्यादा चल रहा है, क्योंकि fatty liver अल्कोहल कंजम्पशन से बहुत ज़्यादा ट्रिगर होता है। तो जीजीटी का नॉर्मल रेंज की बात करें तो फॉर मेन मतलब पुरुषों के लिए आठ से sixty one, eight to sixty one unit per litre और for women five to thirty six units per litre. तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा फ़र्क होता है मेन एंड वुमेन में जीजीटी की नॉर्मल रेंज के बारे में। एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर जीजीटी के लिए क्या रहेगा, एलिवेटेड जीजीटी। जीजीटी की वैल्यू बहुत ज़्यादा अगर होता है, इसका मतलब है लीवर डैमेज है, लीवर में कुछ ना कुछ इन्फेक्शन है, सूजन चल रहा है, या फिर इंसान बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंज्यूम करता है, या फिर डायरेक्टली fatty liver है। जीजीटी के मात्रा अगर बहुत ज़्यादा है तो ये इंडिकेट हो ही सकता है कि liver alcohol related fatty liver condition से गुजर रहा है। ठीक है, अब बात करते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट पैरामीटर की, वो है अल्कलाइन फॉस्फेटेज और ALP। ये और एक इंपॉर्टेंट एंजाइम है, लीवर ही इस एंजाइम को तैयार करता है। ALP टेस्ट क्यों परफॉर्म किया जाता है? To evaluate liver health. Again वही बात है, liver health को इवैल्यूएट करने के लिए। एंड एसेस बाइल फ्लो, मतलब लीवर से कितना बाइल तैयार होके वो बाइल जा रहा है आंत में, ठीक ठाक काम कर रहा है। बाइल लीवर से डायरेक्टली आंत में तो नहीं जाता, स्टोर होता है गॉल ब्लैडर में, फिर गॉल ब्लैडर पंप करता है बाइल को और वो आंत में जाएगा और प्रोसेस को फॉरवर्ड करेगा। तो यहाँ पे यही देखते हैं कि ALP की लेवल अगर बहुत ज़्यादा है तो ऑटोमेटिकली लीवर की जो बाइल फ्लो होना चाहिए बाइल डक्ट्स के बीच में, वो इम्पेयर्ड होगा, वो ठीक ठाक से काम नहीं करेगा। ठीक है, इसके बाद बात करते हैं नॉर्मल रेंज की। ALP की नॉर्मल रेंज 30 टू 120 यूनिट्स पर लीटर होता है, ये ALP का नॉर्मल रेंज है। अब बात करते हैं एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर के बारे बारे में। एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेटर मतलब ALP का बढ़ना। ऑटोमेटिकली सारे लीवर डिजीज़ में ही एक ही चीज़ होता है, लीवर के द्वारा प्रोड्यूस किया जाने वाले एंजाइम्स जो है बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, जैसे कि एलिवेटेड फॉर्म ऑफ ALP। तो ये क्या इंडिकेट करेगा, मतलब ALP की मात्रा अगर बढ़ जाए शरीर में, ज़्यादा तैयार हो रहा है, तो ऑटोमेटिकली इंडिकेट करता है लीवर डैमेज को, बिलियरी ऑब्स्ट्रक्शन को। मतलब जो बाइल आना चाहिए थ्रू बाइल डक्ट, वहाँ पे कोई ना कोई ऑब्स्ट्रक्शन है, कोई ना कोई ब्लॉकेज है, उसके कारण जो ALP की मात्रा है वो ब्लड में ब्लड में ज़्यादा पाए जाएंगे। ठीक है, other liver and bone disorders में भी यही पाए जाते हैं। अब बात करते हैं चौथा, fourth different type of fatty liver test component जो है इमेजिंग। ये सारे जो टेस्ट अभी तक हम बात कर रहे थे जो कि टेस्ट में आ रहा है लीवर एंजाइम्स जैसे कि ALT, AST, gamma glutamyl transferase, GGT और ALP alkaline phosphate phosphatase, सारे के सारे एंजाइम्स लीवर एंजाइम्स थे और ब्लड टेस्ट से ही ये पता चल जाता। अभी बात करें इमेजिंग स्टडीज़ की, जहाँ पे हमें इमेजिंग की हेल्प लेना होता है, USG, अल्ट्रासोनोग्राफी, अल्ट्रासाउंड की लेना होता है। ये क्यों परफॉर्म किया जाता है? Basically to visualise liver and assess the presence of fat deposits. मतलब लीवर में अगर fatty liver हो रहा है तो लीवर के ऊपर फैट डिपॉजिट आते हैं, तो लीवर का स्ट्रक्चर में चेंज आएगा, साइज में चेंज आएगा, लीवर की जो कोशिका है उसमें भी चेंज आएगा। अगर सूजन होता है तो वो ईजिली हम देख पाएंगे। तो इसीलिए हम ultrasound ultrasound of the upper abdomen करते हैं और MRI भी करते हैं, मैग्नेटिक रेजोनेंस इमेजिंग। ठीक है, तो ये दो प्रकार के टेक्निक से हमें पता चलता है। अल्ट्रासाउंड जो है बहुत ही फिजिबल टेक्निक है, नॉन इन्वेसिव है, MRI भी नॉन इन्वेसिव है, मगर अल्ट्रासाउंड बहुत कम पैसे में हो जाता है, MRI का जो रेट है वो हाई है। अभी बात करते हैं नॉर्मल रेंज। नॉर्मल रेंज की तो यहाँ पे बात ही नहीं, हमें देखना पड़ता है लीवर कैसे दिख रहा है, नॉर्मल दिख रहा है या नहीं, लीवर के साइज़ कितना है, शेप कैसा है, फैट डिपॉजिट है या नहीं, सारी चीज़ हम यहाँ पे चेक करते हैं। एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेशन यहाँ पे क्या आता है? Presence of fat deposits in the liver. Liver में कोई फैट डिपॉजिट्स होता है तो वो हमें देखने को मिलता है थ्रू MRI and USG, जिससे हमें पता चलता है कि पेशेंट में fatty liver disease चल रहा है। फिर बात करते हैं fasting blood glucose. Fasting blood glucose को भी हमें चेक करना पड़ता है, ब्लड में कितना ग्लूकोज मौजूद है वो भी हमें चेक करना पड़ता है। क्यों हम चेक करते हैं? क्योंकि fatty liver disease में ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है, क्योंकि इन टाइप ऑफ पेशेंट में ना इंसुलिन रेजिस्टेंस पाए जाते हैं। इंसुलिन एक ऐसा हार्मोन है जो हमारे पैनक्रियाज रिलीज़ करता है और ये हार्मोन जब भी ब्लड में आता है तो ब्लड में रहने वाले ग्लूकोज को ये स्टोर करके ग्लाइकोजन में कन्वर्ट करने में मदद करता है, तो इससे ब्लड ग्लूकोज लेवल को रिड्यूस करने में मदद करता है। ये इंसुलिन का रोल है। तो जब भी किसी को fatty liver होता है वहाँ पे इंसुलिन रेजिस्टेंस आ जाता है, तो इंसुलिन रहे फिर भी वो फंक्शन नहीं कर पाता, काम नहीं कर पाता, इसके कारण, इसके चलते जो है ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ जाता है और डायबिटीज़, मतलब यहाँ पे डायबिटीज़ हो जाता है। नॉर्मल रेंज की बात करें तो सात से सत्तर से एक सौ होना चाहिए, seventy to hundred milligram per decilitre normal blood glucose होना चाहिए। एबनॉर्मल वैल्यू एक सौ से ज़्यादा, सौ से ज़्यादा होता है तो एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेट करता है और वो इंडिकेट करता है कि इंसुलिन रेजिस्टेंस पेशेंट में स्टार्ट हो चुका है, जिसके कारण ये प्रोसेस जो है वो पेशेंट डायबिटिक भी हो जाएंगे अलॉन्ग विद fatty liver. और लिपिड प्रोफाइल टेस्ट करना भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, मतलब ब्लड में कितना कोलेस्टेरॉल है, कितना ट्राइग्लिसरॉल्स है, आ, कितना एल डी एल है, कितना एच डी एल है, सब कुछ टेस्ट करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो lipid profile is a panel of test. ये एक पैनल है जहाँ पर मल्टीपल पैरामीटर्स टेस्ट किया जाता है। अगर आप लिपिड प्रोफाइल के हर एक पैनल और पैरामीटर के बारे में जानना चाहते हैं तो अलग से वीडियो चैनल में अवेलेबल है, उस वीडियो को चेक करना, सारे डिटेल्स आपको याद आ जाएगा। यहाँ पे सिर्फ यही बताया कि लिपिड प्रोफाइल हम क्यों कर रहे हैं for fatty liver, to to measure cholesterol and triglyceride level in the blood. क्योंकि ब्लड में अगर कोलेस्ट्रॉल ज़्यादा है, ट्राइग्लिसराइड ज़्यादा है, इसका मतलब है आपके शरीर जो है वो फैट को ठीक ठाक से प्रोसेस नहीं कर पा रहा है, तो ऑटोमेटिकली फैट डिपॉजिट जो है लीवर में बढ़ जाएगा, fatty liver होने के चांसेस भी बढ़ जाएंगे। तो एक इंडिकेशन होगा, इसलिए हम चेक करते हैं। नॉर्मल लेवल क्या है, देखो नॉर्मल रेंज अलग अलग चीज़ों की अलग होता है, जैसे कि कोलेस्ट्रॉल की अलग रेंज है, एल डी एल की अलग रेंज है, एच डी एल की अलग रेंज है, ट्राइग्लिसराइड की अलग रेंज है। मगर याद रखना कि कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड और एल डी एल ये तीनों जो पैरामीटर्स है, ये बढ़ना, इसका बढ़ने का मतलब ये होता है कि आपका लिपिड प्रोफाइल ठीक नहीं है। एच डी एल ज़्यादा रहने का मतलब अच्छा होता है, कम होना ख़तरनाक होता है, ठीक है। अब बात करते हैं एबनॉर्मल वैल्यू इंडिकेशन। वही बात है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि कोलेस्टेरॉल, ट्राइग्लिसराइड और एलडीएल का लेवल ज़्यादा रहेगा, एचडीएल का, एचडीएल का लेवल कम रहेगा। इसका ही इंडिकेशन होता है कि बॉडी में लिपिड प्रोफाइल में गड़बड़ी है और उसके कारण बॉडी ठीक से काम नहीं करेगा और फैट डिपॉजिट लीवर में बढ़ सकता है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं आखिरी पैरामीटर के बारे में, वो है लीवर बायोप्सी। जब हमें पता चल जाता है कि लीवर एंजाइम्स कैसा परफॉर्म कर रहा है, हमें पता चल जाता है कि ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ा है या नहीं, हम फिर से इमेजिंग करके देख लेते हैं, अल्ट्रासोनोग्राफी करके अपर एब्डोमेन की, और उसके साथ साथ एमआरआई करके भी देखते हैं कि लीवर की साइज शेप ठीक ठाक है या नहीं, फैट डिपॉजिट है या नहीं। मगर उसके अलावा भी हमें लीवर सेल्स को देखना पड़ता है कि लीवर सेल जिसको हम हेपाटोसाइट्स बोलते हैं, वो हेपाटोसाइट का क्या शेप है, क्या साइज़ है, कैसे वो काम कर, जैसे नॉर्मली दिखता है वैसे है या नहीं।
लिवर टिश्यू लेके हम बायोप्सी करते हैं। बायोप्सी में क्या होता है, लीवर का एक पोर्शन लिया जाता है। तो बायोप्सी ये आ, क्यों परफॉर्म किया जाता है लीवर बायोप्सी? क्योंकि हमें देखना होता है कि लीवर की हर एक सेल और हेपाटोसाइट ठीक ठाक काम कर रहा है या नहीं, ठीक ठाक दिखने में लग रहा है या नहीं। क्योंकि फैट डिपॉजिट होने के कारण लीवर के जो सेल्स हैं हेपाटोसाइट से उसका स्ट्रक्चरल चेंजेस आते हैं और वो हम आसानी से विद अ माइक्रोस्कोप देख सकते हैं। ठीक है, तो स्मॉल सैंपल लिया जाता है, एक एक प्रोसीड्योर इन्वेसिव लिटिल बिट, यहाँ पे नीडल के ज़रिए छोटा सा लीवर के सैंपल लिया जाता है, फिर उसको एग्जामिन किया जाता है अंडर माइक्रोस्कोप और हमें पता चल जाता है क्या है। नॉर्मल रेंज की बात करें तो यहाँ पे देखो, अगर इन्फ्लामेशन है, कोई सूजन होता है, इन्फेक्शन है या फिर कैंसर है, तो वो सेल देख के हम बता सकते हैं कि हाँ यहाँ पे कोई इन्फेक्शन चल रहा है, कोई सूजन इन्फ्लामेशन चल रहा है या फिर कोई स्कैरिंग है। मतलब वहाँ का जो टिश्यू है वो टिश्यू कैसा दिखने में लग रहा है, वो टिश्यू फाइब्रस तो नहीं हो गया, क्योंकि टिश्यू अगर कोई लिवर टिश्यू अगर फाइब्रस हो जाता है तो ऑटोमेटिकली बहुत ही स्टीफ हो जाएगा और वो ठीक ठाक से रेगुलर फंक्शन नहीं कर पाएगा। और एबनॉर्मल वैल्यू यही चीज़ है, यही सारे चीज़ हम देखते हैं। विजिबल क्लू बहुत इंपॉर्टेंट है, जहाँ पे इन्फ्लामेशन पर्टिकुलरली और अगर सेल कैंसर है वो भी हमें पता चल जाएगा। तो ये सारे चीज़ हम कर लेते हैं विद लिवर बायोप्सी। तो बात की ऑल सारे fatty liver test कंपोनेंट्स के बारे में, liver enzymes, GGT, ALT, imaging studies, fasting blood glucose, lipid profile और लीवर बायोप्सी। इसमें से सारे के सारे टेस्ट आ, किया जाता है, मगर विथ सीक्वेंस ऑफ इवेंट। पहले तो लीवर एंजाइम को टेस्ट किया जाता है, उसके साथ इमेजिंग भी किया जाता है, अल्ट्रासोनोग्राफी। फिर उसके बाद अगर लगता है कि fatty liver है, मेडिसिन ट्रीटमेंट के पहले एवं एंड बाद में ट्रीटमेंट के बाद में देखने के लिए कि ट्रीटमेंट काम कर रहा है या नहीं, फिर से हमें इमेजिंग के हेल्प लेना पड़ता है। बायोप्सी सब हर वक्त किया नहीं जाता, तभी किया जाता है अगर डाउट हो कि लिवर सेल में कुछ ना कुछ चेंज आ रहा है और वो कैंसरस बनना है, तभी हम करते हैं, अदरवाइज नहीं करते हैं। तो ये सारे fatty liver test की कंपोनेंट्स है और आशा करते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना अपने दोस्तों के साथ, कलीग के साथ, और सब्सक्राइब करना इस चैनल को ताकि ऐसे वीडियो आपको मिलता रहे। और अगर डिटेल में आपको जानना है कि लिपिड प्रोफाइल टेस्ट क्या है, liver function test क्या है, अलग से वीडियो बना के रखा है, अब वो वीडियो चेक कर सकते हो। Thank you, bye.